ये दुनिया है जिसको आप देखें तो इस तरह दिखती है, जहां पर है इंडिया, और Indian Navy अभी पहुंची हुई है गल्फ ऑफ एडन के पास, Arabian Sea में एक्टिव है और यहां से गई है एक शिप को बचाने जिसको समुद्री लुटेरों ने कैप्चर कर लिया है। अब ये शिप कहां से कहां जा रहा था? तो ये शिप माल्टा का है जो सोमालिया के लुटेरों द्वारा त्रस्त किया जा रहा है। सोमालिया के लुटेरे इसके ऊपर चढ़ के से कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। इसे बचाने Indian Navy पहुंची। पर ये कंट्री माल्टा है कहाँ? नाम सुना है, यूरोप में है या कहाँ है? तो असल में ये कंट्री माल्टा यहाँ मेडिटेरेनियन सी में बसी हुई एक छोटी सी कंट्री है जिसको आप नक्शे पर तो पहचान भी नहीं पाएंगे। अब इस माल्टा का शिप यहां से जाते हुए यहां पर एक कनाल है, स्वेज कनाल, इजिप्ट के पास, इसको पार करके आती है रेड सी, और यहां से गल्फ ऑफ एडन का रीजन है जो जोड़ता है Arabian Sea को रेड सी से। यह रेड सी, यह है Arabian Sea, और यहाँ जो रीजन है इसे कहते हैं बाब अल मंदेब। ये जो पतला सा इलाका आपको दिख रहा है इसका नाम है बाब अल मंदेब, जो इन दोनों को जोड़ता है, इसे कहते हैं स्ट्रेट। और यहीं पर है कई देश, यमन, जिबूटी और सोमालिया। सोमालिया में बहुत सारे समुद्री लुटेरे रहते हैं और यमन में अभी एक्टिव है हाउती रिबल्स। हाउती रिबल्स की दुश्मनी है किससे? तो इसराइल से। हाउती रिबल्स का कहना है कोई भी शिप अगर इसराइल जाएगा या इसराइल से कोई लेना देना होगा किसी शिप का तो हम उसको बढ़ने नहीं देंगे। इसलिए हाउतीज ने यमन से लगातार हमले किए हैं शिप्स के ऊपर। उनकी कहानी अलग है, लेकिन सोमालिया में बैठे हैं समुद्री लुटेरे जिनका एक ही काम है पैसे बनाना। तो कोई भी शिप अगर यहाँ से गुजरता है तो उसको अक्सर खतरा होता है सी पायरेट्स का, और उसे चाहिए पैसा, और माल्टा के शिप को कैप्चर करके वो उस, उसके लोगों से पैसे की उगाही करना चाहेंगे। तो यहाँ उन्होंने भेजा एक सिग्नल, और यहाँ आसपास मौजूद थी Indian Navy जो यहाँ की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नेवी है, और वो बचाने पहुंची उन्हें इस जगह पर। तो क्या है पूरी कहानी और डिटेल से जानेंगे इस वीडियो में। Welcome to GyanKosh. आज ट्विटर पर Indian Navy के हैंडल से एक ट्वीट जाता है जो बताता है कि कैसे माल्टा के एक शिप को hijack करने की कोशिश की गई है और उसको सोमालिया के कोस्ट की तरफ ले जाया जा रहा है। जैसे Indian Navy को पता लगा कि एक उनका शिप गायब है जो कमर्शियल शिप था, इसके लिए एक एसओएस मैसेज किया गया था। तो भारतीय नेवी ने तुरंत अपना एयरक्राफ्ट भेजा पता लगाने के लिए कहाँ है, और इन्होंने इसको इंटरसेप्ट कर लिया। ये वो शिप है रोहन जो गायब था, जिसको कहा जा रहा था, जिसके ऊपर 18 क्रू मेंबर्स थे और 6 बाहर से लोग इसके ऊपर एंटर हुए और उसको कब्जा कर लिया गया, यानी hijack करने की कोशिश है और अब इसको ले जाया जा रहा है सोमालिया की तरफ। तो Indian Navy ने तुरंत अपने आप को सतर्क किया और पहुंचे पता लगाने इस शिप के बारे में। तो एक बहुत बड़ी घटना है जहां हमें दिख रहा है कि लगातार हाईजैकिंग हो जा हो रही है और हाईजैकिंग को कंट्रोल करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग नेवी की कितनी रिक्वायरमेंट है। तो माल्टा का ये शिप, ये वेसल एम वी रोहन, असल में Arabian Sea के आसपास hijack कर लिया गया। 6 लोग इसमें एंटर किए, मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से ऐसा पता चलता है। और इस हाईजैकिंग के बाद इन्होंने वहां जो उनके क्रू मेंबर्स थे उन्होंने अपने प्लेटफॉर्म से एक मैसेज भेजा जिसको Indian Navy ने सुना और पहले तुरंत अपने एयरक्राफ्ट को भेजा ये पता लगाने के लिए कि पहले ये देखिए ये है कहाँ। जब वो पता लग गया तो उसके बाद Indian Navy ने अपने पेट्रोल वेसल्स भेजे हैं डिटेल में पता लगाने के लिए कहाँ पर सिचुएटेड है ये, क्या सिचुएशन है इस शिप की और क्या यहाँ हो रहा है। अब ये hijack जो शिप हुआ है इसे ले जाया जा रहा है असल में सोमालिया के कोस्ट की तरफ, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है। तो हम मैप के थ्रू एक बार फिर जाते हैं इस चीज़ में समझने के लिए क्यों ये रीजन इतना इंपॉर्टेंट है और क्यों केवल ये सोमालिया के द्वारा 2017 के बाद एक और सक्सेसफुल हाईजैकिंग का केस होगा जहां वो शिप्स को hijack करके उन देशों से पैसे की उगाही करती है। ये समुद्री लुटेरे हैं सी पायरेट्स, जो इसका इस्तेमाल करते हैं अपने लिए पैसे जमा करने के लिए। और ये सी पायरेसी यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में पहले हुआ करती थी, फिर नेवल स्ट्रेंथ यहाँ बढ़ी तो सी पायरेसी थोड़ी घट गई। लेकिन अभी यहाँ एक और विवाद उत्पन्न है कि यमन जो आपको यहाँ दिख रहा है, यहाँ पर बैठे हैं हाउती रिबल्स और इन्होंने लगातार हमले स्टार्ट कर दिए हैं, मिसाइल से फायर करना स्टार्ट कर दिया है किसी भी शिप के ऊपर जो यहाँ से गुजर रहा है, जो इसराइल की तरफ जा रहा है। इसराइल यहाँ पर है तो कोई भी शिप जो यहाँ से गुजर के इसराइल की तरफ जा रहा है या इसराइल से आ रहा है और उन्हें लगता है कि इसराइल के किसी दोस्त का शिप है, किसी दोस्त कंट्री का शिप है, तो उसके ऊपर वो हमले कर रहे हैं। तो ये मौका जैसे यहाँ क्रिएट हुआ, अचानक से सोमालिया के लुटेरे भी एक्टिवेट हो गए हैं। उन्हें लग रहा है कि भाई इसराइल में युद्ध चल रहा है, यमन में हौती रिबल्स फायरिंग कर रहे हैं, हमें मौका है, हम भी फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उन्होंने एक शिप को hijack कर लिया। अब मामला यह है कि रीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली। क्यों इंपॉर्टेंट है ये जानते हैं। पहले समझिए, देखिए कोई भी समुद्री रूट जो होता है ना, वहां से व्यापार होता है। ये मेडिटेरेनियन सी है, ये ऊपर कंट्री जो मैप कर रखी है माल्टा है। अब अगर आपको यहाँ से ग्रीस जाना है, अमेरिका जाना है, यूके जाना है, तो यही रूट पकड़ोगे। मेडिटेरेनियन सी बहुत इंपॉर्टेंट रूट है जो यूरोप को एशिया से जोड़ता है। यूरोप से एशिया अगर आपको व्यापार करना है, चाइना जाना है, जापान जाना है, कहीं भी जाना है, तो जो आपका रूट है ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट रूट है। यहाँ पर है स्वेज कनाल, ये एक नहर है जो जोड़ती है मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से। तो कोई भी शिप अगर व्यापार करना चाहता है तो शॉर्टेस्ट रूट है कि आप यूरोप से अपना शिप भेजें इस रास्ते से होते हुए, मेडिटेरेनियन सी को पार करते हुए, कोई भी शिप स्वेज कनाल को पार करता है, फिर रेड सी में एंटर करता है और यहीं से होते हुए यहाँ जो जगह है पतली सी संकरी जो आपको रास्ता दिख रहा है, इसे कहते हैं बाबल मंदेब का स्टेप, बाबल मंदेब स्ट्रेट। और इस स्ट्रेट से जब शिप्स गुजरते हैं तो जगह बहुत कम होती है, तो यहाँ पर अगर कोई पायलट आके बैठ गया इस रीजन में तो शिप को कैप्चर किया जा सकता है। और यहाँ इस तरफ अभी कब्जा है किसका, तो हाउती रिबल्स का। हाउती रिबल्स वो लोग हैं जो, जो अभी यमन की सरकार के खिलाफ विद्रोह कर कर एक कब्जा जमा के बैठे हैं आधे देश के ऊपर। हौतीज को सपोर्ट करता है ईरान और यहाँ जो गवर्नमेंट है उसको सपोर्ट करती है सऊदी अरेबिया। अब विवाद देखिए क्या है, ये जो रीजन है दुनिया का कोई भी ट्रेड अगर होता है यूरोप और एशिया के बीच में, मोस्टली वो इसी रीजन से गुजरता है। जापान जाना हो, इंडिया जाना हो, चाइना जाना हो, सब यही रूट लेते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रूट है एनर्जी के लिए भी। यहाँ बहुत सारी कंट्रीज से, जैसे सऊदी अरेबिया हो गया, यहाँ से आप अगर आपको ऑयल वॉयल भेजना है, लेना है, तो वो यहीं से एक्सपोर्ट करेंगे उसको। जेद्दा एक बहुत बड़ा पोर्ट है, यहाँ पर आपको दिख रहा है शहर का नाम। तो इसलिए रेड सी के आसपास का इलाका बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली। और यहाँ ये Arabian Sea है, ये रेड सी है और ये है गल्फ ऑफ एडन। तो यमन पे ऑलरेडी हौतीज का कब्जा है, जो ऑलरेडी इसराइल पे भी रॉकेट दाग चुके हैं पहले यहाँ से। जब उन्हें लगा कि हमारे रॉकेट जा नहीं पाएंगे तो उन्होंने कुछ शिप्स को कैप्चर करना स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ नीचे ये सोमालिया कंट्री है जो आपको दिख रही है सींग जैसी। तो सोमालिया के आसपास बहुत सारे सी पायरेट्स रहते थे हमेशा से, जो यहाँ जो शिप्स का नंबर होता था, किसी भी शिप को जगह कैप्चर कर लिया, उसको कब्जा करने के बाद पैसे की डिमांड की, जब तक पैसे नहीं दोगे तब तक वो लोगों को छोड़ेंगे नहीं, ये विवाद रहता था। माल्टा के शिप को कैप्चर करना यहाँ इनके द्वारा, जब रिसेंटली दो दिन पहले ही कल परसों लगातार हौतीज ने यमन से लगातार फायरिंग की है शिप्स के ऊपर, जिसको लेकर अमेरिकन नेवी ने भी कहा कि हमें भी वहां जाना पड़ेगा और अपने कुछ अपने शिप्स भेजे हैं इस तरफ, क्योंकि उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। यहाँ ये चीज़ क्लियर होती है कि Indian Navy का रोल कितना बड़ा है कि यहाँ कोई इतनी स्ट्रांग नेवी नहीं है जो इन सबसे लड़ पाए।
इसलिए Indian Navy का आना और इस रीजन को प्रोटेक्ट करना ये दिखाता है कि कितना महत्वपूर्ण रोल इंडिया प्ले कर सकता है as a security provider to the Arabian Sea, to the Indian Ocean and to secure the the region of Suez Canal. क्योंकि रेड सी के आसपास कई सारी countries, Sudan, Eritrea, Djibouti, Somalia, Yemen, ये सारी कंट्रीज इनस्टेबल है। यहाँ पर अक्सर विद्रोह होते रहते हैं और जो इन पे कंट्रोल है कभी-कभी खिसक के रिबल ऑर्गेनाइजेशन के पास चला जाता है, मिलिटेंट ग्रुप्स के पास चला जाता है। वो उस मौके का फ़ायदा उठा के वेसल्स पे कब्जा करते हैं और कोशिश करते हैं कि उसके पैसे लिए जा सके, कैप्चर करके लोगों को hijack करके। और ये अटेम्प्ट एक बहुत बड़ा सवाल उठाता है जो इतना इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है पूरी दुनिया का, उसमें अगर ऐसी इंस्टेबिलिटी होगी तो व्यापार करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए Indian Navy का जो स्टेप है, जहां उन्होंने इस शिप को पहले इंटरसेप्ट किया और अब उसको वो मॉनिटर भी कर रहे हैं, दिखाता है कि कितना इंपॉर्टेंट रोल इंडिया प्ले कर सकती है स्ट्रेटेजिकली इस रीजन में। इसलिए इंडिया की नेवी इस रीजन की स्ट्रॉन्गेस्ट नेवी बन के उभरी है और भारत कहता है अपने आप को कि हम इस पूरे इंडियन ओशन के नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन सकते हैं, यानी कोई भी अगर सी पायरेसी हो इसे रोकने की जिम्मेदारी हम लेंगे और आप सपोर्ट करिए और हम इस पूरे रीजन को सिक्योर कर देंगे, क्योंकि यहाँ बहुत व्यापार होता है। लेकिन यमन में जो हुआ, हौती रिबल्स का हमला, चाहे वो पहले इंडियन शिप के आसपास भी दो बम, दो मिसाइल्स मारे गए, अमेरिकन शिप से मिसाइल मारे गए, क्रूज मिसाइल। अब क्रूज मिसाइल इनके पास आए कहाँ से? अगर मैंने आपको बताया कि हौतीज जो है वो असल में बस कुछ विद्रोही हैं, कुछ मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो हौतीज के पास इतने अच्छे हथियार कहाँ से आए? तो वो उनको प्रोवाइड कराता है ईरान। और हौतीज ने ओपन वॉर डिक्लेयर कर रखी है किसके खिलाफ? इसराइल के खिलाफ। इसके ऊपर एक वीडियो मैंने कल ही बनाया था, जो आप चाहे तो देख सकते हैं, जहां डिटेल में हमने बताया कि हौतीज कैसे खड़े हुए, कैसे उनकी युद्ध की स्थिति पनपी और क्या इसका नतीजा रहा। लेकिन अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो रेड सी और स्वेज कनाल के आसपास का रीजन है, यहाँ जहाँ इतना सारा एनर्जी, इतने पेट्रोलियम, गैसेस और ट्रेड की शिपमेंट्स मूव करती हैं, इनको सिक्योर करना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और Indian Navy का स्टेप, ये स्विफ्ट एक्शन दिखाता है कि Indian Navy के पास कैपेबिलिटी है जो इंडिया को एक बहुत बड़ा प्लेयर बनाती है इस रीजन में। ऐसा ना हो इसके लिए इंडिया को ज़रूरी है कि बाकी देशों के साथ मिलकर इंश्योर करें कि यहाँ सी पायरेसी खत्म हो जाए। लेकिन अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ऐसे टॉपिक्स जब आप पढ़ते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपको पता हो कि बेसिक हिस्ट्री क्या है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपकी तैयारी में। मान लीजिए ये न्यूज़ आपने पढ़ी, अब आपको पता होना चाहिए कि रेड सी के आसपास कौन सी कंट्रीज हैं, बाब अल मंदेब कौन से रीजन्स को जोड़ता है, माल्टा कहाँ लोकेटेड है। ऐसे क्वेश्चंस यूपीएससी के प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। मेंस में आपसे पूछा जा सकता है कि, कि आप बताइए इंडिया मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए क्या क्या कर रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन आपको तभी समझ आएंगे जब वो उस टॉपिक को ढंग की क्लासेस में कवर करेंगे, आपको कोई गाइड कर पाए कि क्या इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट कैसे समझना है, फाउंडेशन कैसे बिल्ड करनी है। और बच्चों को दिक्कत तब आती है क्योंकि ऐसे कोर्सेज, ऐसी क्लासेस बहुत महंगी होती हैं और आप दिल्ली जाके पढ़ें ये सबके लिए संभव नहीं। तो इसीलिए PW ONLYIAS आपके लिए एक विकल्प लाया है, जहां हमारा फाउंडेशन कोर्स अभी आपके लिए उपलब्ध है केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, जो बहुत ही कम कीमत है। और इस कीमत पर आपको ऑफलाइन क्लासेस जैसी क्वालिटी मिलती है।
High quality classes at a very reasonable price और आपको इंग्लिश हिंदी दोनों का विकल्प मिलता है, जिस भी भाषा में चाहे आप ज्वाइन कर सकते हैं। टाइटन या संकल्प में क्वालिटी और अफोर्डेबिलिटी मिलकर फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगी आपको अपनी प्रिपरेशन को नई उड़ान देने के लिए, जहां एक एक बेसिक चीज़ आपको एक्सप्लेन की जाएगी, समझाई जाएगी, फाउंडेशन को बिल्ड किया जाएगा, करंट अफेयर्स कैसे पढ़ना है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, एनवायरनमेंट आप सब पढ़ेंगे और अपने आप को स्ट्रांग बनाएंगे, प्रिपरेशन को स्ट्रांग करेंगे और एक एग्जाम क्रैक करेंगे। तो अगर आपको इसकी डिटेल चाहिए तो इसकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन मिल जाएंगे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल सकते हैं, जिससे आप इस कोर्स तक पहुंचे और अगर आपको लगे कि आपको ज़रूरत है तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये बात हो गई फाउंडेशन बैच की, कोर्स की, जो आप ज़रूर ज्वाइन करिए। और अब आता है दोबारा हमारे टॉपिक पर, जो बात करता है किस चीज़ की, जो अभी हो रहा है हाउती रिबल्स के अटैक के बाद यमन में जो अटैक लगातार कर रहे हैं टैंकर शिप्स के ऊपर जो वहाँ से गुजर रहे हैं, प्लस अब सोमालिया में एक बड़ा सी पायरेसी का एग्जाम्पल जो हमें देखने को मिला, जहाँ छः लोग इस शिप पे चढ़े, इस पर कब्जा किया और अब इसको शायद सोमालिया की तरफ ले जा रहे हैं, जहाँ Indian Navy पहुंची है। तो देखिए ये वो इलाका है जहाँ से हाउती रिबल्स हमले करते हैं सभी शिप्स के ऊपर, कि पतली सी पतला सा रास्ता है, यहाँ से शिप्स के पास गुजरने का मौका भी नहीं है, ज़्यादा स्पेस भी नहीं है, तो अटैक अगर होगा तो बहुत नुकसान हो सकता है। और अगर आप यहाँ से गुजरे इधर तो यहाँ सोमालिया है, या सोमालिया के लुटेरे आपको पकड़ लेंगे। तो इसलिए इस रीजन को सिक्योर करने की सख्त ज़रूरत है, ट्रेड के लिहाज से भी और सामरिक यानी स्ट्रेटेजिक दृष्टिकोण से भी, कि कल को कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आके कोई शिप को कैप्चर करके लोगों को मारने लग गया तो क्या होगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है इस रीजन की सेफ्टी और सिक्योरिटी। इसलिए लाइक माइंडेड कंट्रीज जो है, यहाँ आसपास की सारी कंट्रीज को साथ आके इन सभी चीज़ों पर रोक लगाने की बहुत सख्त ज़रूरत है। पर Indian Navy का एक बड़ा कदम है, इस पर जो भी अपडेट आएगी हम आपको बताते रहेंगे। तत्काल के लिए इतना ही, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कीप ऑन वॉचिंग GyanKosh, और याद रखिए माल्टा का शिप था ये। और आपसे मेरा सवाल है कि Indian Navy को क्या करना चाहिए कि रीजन और सिक्योर हो जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching, have a nice day.